हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस प्यारे से चैनल पे जिसका नाम है Mission Kamyabi, जिद से जीत तक। दोस्तों आज के दिन आप देख रहे होंगे रिसेंटली अखबारों में न्यूज आ रही है कि पैसे की वैल्यू घट रही है। तो हम कैसे समझ सकते हैं कि पैसे की वैल्यू घटना बढ़ना ये सारे फैक्टर्स हैं, ये कैसे डिसाइड होते हैं कि पैसा कभी 1947 की अगर बात की जाए, 1947 के अंदर वन डॉलर की वैल्यू वन रुपए के बराबर होती थी, ऐसा कहा जाता है। लेकिन आज के दिन बात की जाए वन डॉलर की वैल्यू कितनी है, 81.2 रुपीज। तो भाई पैसा है वो इतना कमजोर कैसे हो गया, डॉलर इतना स्ट्रोंग कैसे हो गया, या फिर ये चीजें आज के दिन मार्केट में किस अकॉर्डिंग एग्जिस्ट करती हैं, रुपए की वैल्यू अप डाउन कैसे होती है, ये सारे कंसेप्ट हम जानने की कोशिश करेंगे आज की इस क्लास के अंदर। दोस्तों देखना, ये पूरी वर्ल्ड की economy एक ओपन economy है। ड्यू टू ग्लोबलाइजेशन क्या हुआ कि सारी economy है एक इंटीग्रेटेड economy है। भारत की economy को हम क्लोज economy नहीं कह सकते। क्लोज economy उस कंट्री को economy को कहेंगे जो बाहर से ना तो इंपोर्ट करते ना एक्सपोर्ट करते। आज के दिन शायद ही ऐसी कोई कंट्री होगी जो क्लोज economy हो। सारी कंट्रीज आज के दिन क्या है, ओपन economy. हर एक कंट्री किसी ना किसी कंट्री से कुछ चीजें एक्सपोर्ट करती है और कुछ चीजें इंपोर्ट करती है। ठीक है दोस्तों, तो बेसिकली क्या है कि किसी भी कंट्री की जो वैल्यू है, करेंसी है, उसकी वैल्यू हम डॉलर में क्यों देखते हैं? पहली बात यह कि डॉलर क्या एक ग्लोबलाइज economy है, ग्लोबलाइज करेंसी है, डॉलर की एक्सेप्टेंसी है, डॉलर को हर एक कंट्री में एक्सेप्ट किया जाता है। अगर हम मेजर करेंसीज की बात की जाए जो वर्ल्ड लेवल पे पांच छह करेंसी जो हर जगह एक्सेप्ट की जाती हैं, जैसे dollar, yen, yuan, pound sterling, euro, तो ये पांच छह कुछ ऐसी करेंसीज हैं जो पूरे वर्ल्ड के अंदर एक्सेप्ट की जाती है। अब देखना दोस्तों, किसी भी कंट्री की जो करेंसी होती है उसका डॉलर के एस्पेक्ट में घटना है बढ़ने का क्या रीजन होता है। हर एक कंट्री क्या करती है, एक्सपोर्ट करती है और इंपोर्ट करती है। अगर कोई कंट्री, अगर कोई कंट्री ज्यादा से ज्यादा चीजों का एक्सपोर्ट करती है तो उसके पास क्या आएगा, foreign reserve. उसके पास दोस्तों क्या आएगा, foreign reserve या फॉरेन करेंसी। तो अगर हम ज्यादा से ज्यादा चीजों का एक्सपोर्ट करेंगे तो हमारे पास फॉरेन करेंसी आएगी। अगर हमारे पास फॉरेन करेंसी आएगी तो हमारा forex reserve है, फॉरेन रिजर्व है, वो इंक्रीज होता जाएगा। उसके बाद हमें जिन भी चीजों को इंपोर्ट करना होगा उसके बदले हम क्या उस फॉरेन करेंसी को चेक कर सकते हैं, दे सकते हैं। लेकिन इसका उल्टा हो जाए कि भाई हमारा इंपोर्ट है वो ज्यादा है, अगर हमारा इंपोर्ट बहुत ज्यादा है तो हमें क्या वर्ल्ड को जो रुपए, जिस भी कंट्री को रुपए देने होंगे वो हम एक ग्लोबल economy जो ग्लोबल करेंसी है उसकी टर्म्स में देंगे। इसलिए हमें अपनी करेंसी को बाहर देना होगा, बाहर से उस करेंसी को कन्वर्ट करवाना पड़ेगा किसके अंदर, डॉलर के अंदर, येन के अंदर, युआन के अंदर। तो अगर हम बाहर की कंट्रीज से इंपोर्ट करते हैं तो हमारी करेंसी बाहर की कंट्रीज में ज्यादा चली जाएगी, हमारी करेंसी की जो वैल्यू है वो धीरे धीरे डेप्रिशिएट होती जाएगी।
वैसे अगर हम बाहर की कंट्रीज को एक्सपोर्ट ज्यादा करते हैं तो हमारे पास बाहर की करेंसी है वो ज्यादा आएंगी और हमारे पैसे की वैल्यू धीरे धीरे मार्केट में बढ़ती जाएगी। देखना दोस्तों, अगर इंडियन सिनेरियो की बात की जाए तो इंडिया का जो ट्रेड, जो ट्रेड डाटा है 2021 का, आप देखना ग्रीन वाली डिजिट शो कर रही है कि हमारा एक्सपोर्ट कितना है, रेड वाली शो कर रही है हमारा इंपोर्ट। तो दोस्तों ये देखो दिसंबर 2020 21 के अंदर हमने लगभग 443 मिलियन डो-, बिलियन डॉलर इतना हमने क्या किया, इंपोर्ट किया है और 299 डॉलर एक्सपोर्ट। अगर ये देखना 364 डॉलर हमने एक्सपोर्ट किया है, इंपोर्ट किया 230। इट मींस हमारा जो ट्रेड डेफिसिट है, हमारा जो ट्रेड डेफिसिट है, या फिर इसको कह सकते हैं जो बैलेंस ऑफ पेमेंट है, बैलेंस ऑफ पेमेंट है वो क्या है, नेगेटिव है। नेगेटिव का मतलब हम एक्सपोर्ट कम कर रहे हैं, इंपोर्ट ज्यादा कर रहे हैं, या फिर ट्रेड डेफिसिट इट मींस हम इंपोर्ट ही किए जा रहे हैं। अगर हम बाहर से चीजों को इंपोर्ट करेंगे, इंडिया के अंदर लाएंगे, इट मींस हमें बाहर की करंट जो कंट्रीज है उनको पैसा देना होगा, वो पैसा करेंसी की फॉर्म में जाएगा। इससे धीरे धीरे हमारी जो कंट्री की जो करेंसी है उसकी वैल्यू डेप्रिशिएट हो जाएगी। अगर हम ये इससे उल्टा कर दें, अगर हम बाहर की कंट्रीज को ज्यादा चीजें बेच रहे हैं तो वहां से हमारे पास एक ग्लोबल economy की जो करेंसीज है, पाउंड स्टर्लिंग है, डॉलर है, यूरो है, वो हमारे पास आती रहेंगी और हमारी जो पैसा है वो इसके कंपैरिजन में, क्योंकि हमारे पास फॉरेन रिजर्व बढ़ेगा तो हमारे पैसे की वैल्यू भी बढ़ती जाएगी। ठीक है दोस्तों, अब आप देखना कि टॉप फाइव चीजें जो हम इंपोर्ट करते हैं, क्रूड पेट्रोलियम। दोस्तों पेट्रोलियम हम लार्ज स्केल पे, क्योंकि इंडिया में बहुत कम रिसोर्सेज हैं, अगर पेट्रोलियम या ऑयल रिसोर्सेज की बात की जाए या तो मुंबई हाई के अंदर या फिर डिगबोई के अंदर, दो तीन ऐसे रिसोर्सेज है जहां से हम पेट्रोलियम का इंडिया के अंदर एक्सपोर्ट एक्सट्रैक्ट करते हैं। बाकी सारा पेट्रोलियम हम या तो भाई सऊदी अरेबिया से या फिर ईरान से, अमेरिका से, रशिया से, इन कंट्रीज पे डिपेंड करते हैं। Gold, petroleum products, coal and coke and briquettes, तो ये सारी चीजें टॉप फाइव चीजें हम इंडिया इंपोर्ट करता है। अगर एक्सपोर्ट की बात की जाए, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स जैसे वैसलीन वगैरह, precious stones, drug formulated and biologicals, gold and precious metals, iron and steel. तो ये पांच टॉप एक्सपोर्ट की चीजें हैं और ये पांच चीजें। अगर बात की जाए भारत के जो टॉप फाइव ट्रेडिंग कंट्रीज है, यूएसए के साथ हमारा सबसे ज्यादा हमारा ट्रेड होता है, उसके बाद चाइना के, उसके बाद यूएई यूनाइटेड अरब अमीरात, उसके बाद सऊदी अरेबिया और उसके बाद हांगकांग। तो ये पांच कंट्रीज है जिनके साथ हमारा मैक्सिमम ट्रेड होता है। आगे देखना दोस्तों, अब अगर हम बात करें, हमारा देखो इंपोर्ट इतना है और एक्सपोर्ट इतना है, इट मींस हम धीरे धीरे क्या कर रहे थे, बीच में इस गैप को कम करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन रिसेंटली ये गैप अब ज्यादा होता जा रहा है। इट मींस हमारा इंपोर्ट ज्यादा हो रहा है, एक्सपोर्ट कम हो रहा है। एक्सपोर्ट कम कब होगा? जब हमारे इंडिया के अंदर चीजों का मैन्युफैक्चरिंग अगर कम हो जाएगी। तो अब देखना, और एक और चीज क्या है कि यूएस डॉलर है, यूएस डॉलर जिस कंट्री के पास जितना ज्यादा होगा उसकी वैल्यू, उसकी कंट्री की, उस कंट्री की जो करेंसी है उसकी वैल्यू उतनी ही ज्यादा होगी। क्यों? क्योंकि आज के दिन डॉलर है सबसे ज्यादा मार्केट के अंदर जो ट्रेड के अंदर करेंसी यूज की जाती है। देखना दोस्तों, लगभग 87 से 88 परसेंट, ये पुराना डाटा है, 2019 का डाटा है, 88 परसेंट आज के दिन में वर्ल्ड में पूरा ट्रेड होता है वो डॉलर की फॉर्म के अंदर होता है। तो सिंपली हम कह सकते हैं जिस कंट्री के पास जितना ज्यादा डॉलर, इट मींस जितना ज्यादा foreign forex reserve as compare to their own currency, वो कंट्री उतनी ही पावरफुल और उस कंट्री की करेंसी उतनी ही पावरफुल। आप देख पा रहे होंगे सबसे ज्यादा जो ट्रेड वो होता है वो 88.3 परसेंट किसका है भाई? डॉलर का। तो आज के दिन मार्केट के हम सारी चीजें डॉलर की टर्म्स में इसीलिए देखते हैं कि पूरे वर्ल्ड में मैक्सिमम जो ट्रेड होता है वो करेंसी, जिस करेंसी की फॉर्म में होता है वो डॉलर है। तो डॉलर के कंपैरिजन में हम देखते हैं कि हमारी कंट्री की जो करेंसी है, जो रुपए है, वो इंक्रीज हो रहा है वो या डिक्रीज हो रहा है। हम कहने को तो हम पाउंड स्टर्लिंग में भी देख सकते हैं, कहने को तो हम येन में, युआन में, या फिर जैसे येन है वो जापान की करेंसी, युआन है चाइना की करेंसी है, और यूरो है वो मोस्टली यूरोपियन कंट्रीज की करेंसी है। ठीक है दोस्तों, तो अभी रिसेंटली क्या है, इंडिया का वन डॉलर की जो वैल्यू है वो 81.2 रुपीज, इट मींस डॉलर की वैल्यू, रुपए की वैल्यू कहीं ना कहीं डेप्रिशिएट कर रही है। उसका मेजर फैक्टर है कि हमारे पास एक तो forex reserve है वो डिक्लाइन हो रहा है, और दूसरा है कि हमारा एक्सपोर्ट और इंपोर्ट के बीच में जो बैलेंस है, ट्रेड बैलेंस ऑफ ट्रेड है, वो नेगेटिव चल रहा है। It means balance of trade deficit के अंदर चल रहा है। ठीक है दोस्तों, अब आप वर्ल्ड की इकोनॉमीज की बात करो, वर्ल्ड की टॉप फाइव इकोनॉमीज में सबसे आगे है यूनाइटेड स्टेट्स थर्टी, क्योंकि पूरे वर्ल्ड की economy है वो hundred trillion dollar. United States की जो economy है 2022 का डाटा है 25.3 ट्रिलियन डॉलर। उसके बाद चाइना की economy है 19.9 ट्रिलियन डॉलर। उसके बाद जर्मनी और जापान देखना 4.5 और 4.3 ट्रिलियन डॉलर। अब देखना दोस्तों यहां इंडिया और यूनाइटेड किंगडम, इंडिया ने क्या किया, यूनाइटेड किंगडम को पीछे छोड़ दिया, तो fifth largest economy, fifth largest India की है 3.3 ट्रिलियन डॉलर, 3.
ट्रिलियन डॉलर। यूएस यूके की अभी 3.3, इंडिया की पॉइंट कुछ ज्यादा है, इनकी पॉइंट कुछ कम है। जस्ट हमने ओवरटेक किया उसको, सरपास किया है किसको, यूनाइटेड किंगडम को। लेकिन एज कंपेयर टू चाइना हमारी economy अभी भी उनसे लगभग छह गुना सात गुना पीछे ही है। तो वर्ल्ड के अंदर अगर हमें मार्केट के अंदर अपनी करेंसी को या अपने जो रुपए है उसकी वैल्यू को बढ़ाना है तो हमें या तो डॉलर के कंपैरिजन में देखना पड़ेगा या फिर युआन जो चाइना की करेंसी है उसके कंपैरिजन में देखना पड़ेगा। हालांकि आज के दिन सारी चाइना ने भी क्या काम किया, चाइना भी अब अपने आप को युआन से बेटर डॉलर पे फोकस कर रहा है, क्योंकि चाइना वर्ल्ड के अंदर सबसे ज्यादा एक्सपोर्टिंग मार्केट है, सबसे ज्यादा वर्ल्ड में एक्सपोर्ट चाइना कर रहा है। तो चाइना ने अपने पास भी जो डॉलर का रिजर्व वो बहुत लार्ज स्केल पे रखा है। क्यों? चाइना किसी भी कंट्री के साथ ट्रेड करता है, वहां से किस चीज की डिमांड करता है, फॉरेन रिजर्व की। फॉरेन रिजर्व में कि भाई उसके पास डॉलर आ जाए, उसके पास गोल्ड आ जाए, सो that वो मार्केट को कंट्रोल कर सके। क्यों? आज के दिन सारी मार्केट डॉलर से चल रही है, तो चाइना चाहता है कि अमेरिका को कैसे पीछे छोड़ा जाए जब उसके पास कंट्रोल हो जाए डॉलर का। ठीक है दोस्तों, तो आज के दिन अगर बात की जाए इंडिया को अगर यूएसडी इंडिया को डॉलर के कंपैरिजन में अपना लेवल उठाना है, पहले 1947 में one dollar is equal to one rupees होते थे और आज के दिन वन डॉलर अगर 81 82 रुपीज जा रहे हैं, तो उसके लिए हमें ये करना होगा कि फॉरेन रिजर्व मैक्सिमम यहाँ पे हो। फॉरेन रिजर्व मैक्सिमम तभी हो सकता है जब हमारे कंट्री से एक्सपोर्ट मैक्सिमम और इंपोर्ट कम से कम हो। इवन अभी हम नेगेटिव डेफिसिट के अंदर चल रहे हैं, नेगेटिव बैलेंस ऑफ पेमेंट में चल रहे हैं। पहले हमें कोशिश करनी चाहिए कि बैलेंस ऑफ पेमेंट बिल्कुल जितना एक्सपोर्ट हो रहा है हम उतना ही इंपोर्ट, जितना इंपोर्ट हो रहा है उतना ही एक्सपोर्ट करें। उसके बाद हम एक्सपोर्ट ज्यादा बढ़ाएंगे तो हमारी कंट्री की economy भी बढ़ेगी और साथ में जो पैसा है उसकी वैल्यू भी, जो करेंसी है, rupee है, उसकी भी डॉलर के वैल्यू के अंदर इवेल्युएशन है वो इंक्रीज होगी। होप सो ये छोटा सा कंसेप्ट आपको समझ आया होगा। नेक्स्ट वीडियोस के लिए बने रहिए। Thank you so much.